हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपने चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूँ। Radhe Radhe, my soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आज का अभी का जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ ये है आपके पार्टनर की एनर्जी, उनकी फीलिंग्स, उनका मूड, उनका एक्शन आपके लिए। तो उनके मन में क्या कुछ बदलाव आया है, उनकी जो फीलिंग्स है आपके लिए, उनकी फीलिंग्स में और आपको लेकर उनके मन में क्या कुछ बदलाया बदलाव आया है, इस रिश्ते को लेकर, आपको लेकर और आपके प्यार को लेकर क्या कुछ बदलाव आया, ये आप क्या कहना चाहते हैं आपसे। चलिए, ये है candle wax रीडिंग और ये कलेक्टिव रीडिंग है बाबू, सारे साइन के लोग देख सकते हैं, male female married and married सबके लिए है। तो जितना आपसे रेजोनेट करे उतना लेना है, बाकी को जाने देना है। डियर, यहाँ जो वाटर पानी जो है ये रेड कलर का है, ठीक है। और मेरा जो मकसद है, इस पानी को मैंने चार्ज भी किया है और मैं बताना चाहूँगी कि मैंने ये जो वाटर है ये मैंने बीट, जो आप जानते हो चुकंदर, देखो ये चुकंदर, ये मैंने सोचा कि ये इनको मिट्टी के नीचे यानी नीचे से उपज होती है इनकी, जैसे बीट हो गया, गाजर हो गया, आलू वगैरह कुछ भी हो। तो मैंने सोचा कि चलो कुछ डाउन टू अर्थ वाली एनर्जी होनी चाहिए। तो मेरा मन हो रहा था डियर कि मैं इस तरह से, आप देख सकते हो, ठीक है। तो मैंने इस बीट को इस तरह से पानी में डालकर छोड़ दिया एक घंटे के लिए, ठीक है। एक घंटा भी नहीं, एक घंटा से कम ही लगा है। और मैंने इसे निकाला तो बिल्कुल रेड हो गया, ठीक है। तो ये नेचुरल कलर हो गया, ठीक है। ये natural down to earth, positivity, healing, प्यार, अर्थ मदर, यूनिवर्स, सारे लोग इनमें हैं। तो ये बीट देखिए कितना कलर रेड हुआ है इस बीट से, आप देख सकते हो। मैंने पूरा वॉल को भर दिया, देखिए आप। तो मैंने ये बीट को इस्तेमाल किया इसमें, ठीक है। आप देख लो, इस बीट को मैंने कटिंग किया और पानी में एक घंटा से भी कम ही लगा दिया, ठीक है। तो मैंने इससे यहाँ वाटर को चार्ज किया है, ठीक है। तो मैं इस एनर्जी को लेकर आई हूँ यहाँ से, मैं वन मिनट डियर, तो मैं ये चुकंदर यानी वीट के वाटर से जो भी हूँ, जो भी एनर्जी डाउन टू अर्थ है, अर्थ मदर है, यूनिवर्स ब्रह्मांड है, नेचर है, और ये बहुत ही ट्रू है। तो ये यहाँ से मैं देखना चाहूँगी इस एनर्जी से कि आपके पार्टनर की फीलिंग्स क्या है आपके लिए। तो ये जो मैंने रेड कलर का नेचुरल कलर जो होता है वो मैंने इस्तेमाल किया है और ये बहुत खूबसूरत दिख रहा है, बहुत ही खूबसूरत, ठीक है। तो आप लोग यूनिवर्स एंजल्स गॉड को ग्रैटिट्यूड शो कीजिए और अपने पर्सन के बारे में सोचिए। मैं यहाँ देखना चाहती हूँ कि आपके पर्सन आपसे क्या कहना चाहते हैं, उनके मन में आपके लिए क्या है, उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। ठीक है, रिलैक्स हो जाइए, आंखें बंद कीजिए, अपने पार्टनर के बारे में सोचिए जिनसे भी आप प्यार करते हो। देखिए डियर, आपके पर्सन इस वक्त ये जो करंट सिचुएशन है वो आपसे बात करना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहा है कि कुछ वर्ष आपके पार्टनर आपसे बातें कर रहे हैं, चाहे वो चैट कर रहे हो मैसेज के थ्रू या कॉल से। यहाँ आपके पार्टनर आपसे बातें भी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इनका मूड है एक्शन का, आपकी तरफ एक्शन लेना चाहते हैं। इस वक्त आपके पार्टनर की एनर्जी जो फीलिंग्स है आपके लिए, एक तो पहला एक्शन है और दूसरी एनर्जी है कि आपके लिए प्यार प्यार प्यार, तेरा फितूर जब से चढ़ गया रे, वो वाली एनर्जी है। ये बहुत जल्द आपसे मिलने वाले हैं व्यूअर्स, ठीक है। आपकी तरफ यू टर्न लेते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन वो आपसे कुछ कहना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं, रियूनियन में आना चाहते हैं, लेकिन ये कहना आपसे चाहते हैं कि आप उनसे फाइट ना करें। और ये चाहते हैं कि आप दोनों की बात और मुलाकात हो। तो इनके मन में जो चल रहे हैं डियर बातें, वो ये हैं कि ये आपसे मिलने तो आ रहे हैं, मिलना भी चाहते हैं, प्यार इमोशंस बहुत ज़्यादा है, लेकिन ये कह रहे हैं कि आप उनसे फाइट वगैरह ना करें, पास्ट की बातों को वो बार बार रिपीट ना करें, क्योंकि पास्ट की बातें याद करेंगे तो आपसे फाइटिंग वगैरह हो जाएंगे और ये डिस्टर्ब हो जाएंगे। ये पर्सन आपके लिए बहुत ज़्यादा पैशनेट फील कर रहे हैं डियर, कहीं दूर लेकर जाना चाहते हैं, आपको टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, उन्हें वक्त चाहिए, ऐसा वो फील करें, थोड़ा उन्हें वक्त दीजिए। कितनी खूबसूरत सी एनर्जी आ रही है, pink pink, God bless you. इस पर्सन को आपको लेकर बहुत ज़्यादा पैशनेट और अट्रैक्शन महसूस हो रहा है व्यूअर्स। चाहते हैं जो बीती बातें में आप लोगों के बीच कुछ भी हुआ है आप दोनों के बीच में, तो उन बातों को आपको भी कहते हैं भुला देना चाहिए और उस बात को लेकर आगे हम दोनों में फाइट नहीं करना चाहिए।
अभी से कुछ देर पहले इनकी एनर्जी में ऐसी थी कि बहुत ज़्यादा ये अपने अंदर आपकी कमी को महसूस कर रहे थे। ये अब तक ये प्यार एक्सप्रेस नहीं कर रहे थे। हो सकता है कि बातचीत भी हो रही हो, लेकिन खुलकर इजहार ना हो रहा हो। और जिनकी नहीं हुई है अब तक बात, वो व्यूवर्स आपके पार्टनर अब एक्सप्रेस करना चाहते हैं, कम्युनिकेट करना चाहते हैं। जिन लोग की बात हो चुकी है, मुलाकात हो चुकी है, आपके पर्सन अपने आप को बहुत ज़्यादा अपने आप को खुद से प्यार करते हुए अनुभव कर रहे हैं कि कुछ व्यूअर्स आप लोग की मुलाकात और बात हुई है, जहां आपके पार्टनर और ज़्यादा आपके क्लोज आने की कोशिश कर रहे हैं। और जिनकी नहीं हुई है, यहाँ पे ये एनर्जी है कि आपके पर्सन आपसे खुलकर एक्सप्रेस करना चाह रहे हैं, प्यार महसूस कर रहे हैं अंदर से, मतलब होता है ना डियर, प्यार फ्लो करना, वो वाली एनर्जी है। इस वक्त अंदर से आपके लिए प्यार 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 ही दिखाई दे रहा है। सो नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन इनके अंदर है कि वो आपसे मिलेंगे तो वो आपसे बात करेंगे और ढेर सारा आपसे प्यार भी करेंगे। बहुत जल्द ये रिलेशनशिप को बैलेंस भी करेंगे, ऐसा वो कहना चाहते हैं और वो प्लानिंग करते हुए नजर आ रहे हैं। देखिए, कहीं ना कहीं आज उनको एहसास है, महसूस किया उन्होंने, दूरियां बनाया है, डिस्टेंस मेंटेन किया है। हो सकता है आपको भी इन्होंने जांचा है, परखा है, लेकिन इन्हें अब महसूस हो रहा है कि प्यार, खुशी आप डिजर्व करते हो। उन्हें पता है कि आप उनके बगैर खुश नहीं हो, ये भी उन्हें पता है। आप जितना इन्हें मिस करते हो, ये आपसे कहना चाहते हैं, उससे कई गुना मैं मिस तुम्हें करता हूँ। लेकिन देखा जाए तो यहाँ पे कुछ वर्ष आप एक दूसरे के काउंटर पार्ट हो, ठीक है। आपका सोलमेट कनेक्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, एक दूसरे के काउंटर पार्ट हो, एक दूसरे की फीलिंग्स को बहुत अच्छे से समझते हो, ठीक है। कोई शो करे या ना करे, फीलिंग्स वो भले ही छुपाते, लेकिन यहाँ एक दूसरे की फीलिंग्स को बहुत स्ट्रांग फील भी करते हो, ठीक है। धीरे धीरे इस रिश्ते में विश्वास बढ़ रहा है डियर, ठीक है। और आपके पर्सन के मन में है कि अब सब कुछ ठीक करना चाहते हैं, आपके पर्सन अब सब कुछ ठीक करना चाहते हैं। इनके मन में जो भी हो ये अब खुलकर आपसे बोलना चाहते हैं, लेकिन कुछ देखते हुए ऐसा नहीं है कि ये आपको कुछ ऐसा बात बोल दे तो वो आपको रुला भी दें, लेकिन हाँ, मैं यहाँ कंट्रोल जरूर करूँगी। कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर भी कहना चाहते हैं, बीती बातों को कुरेदना नहीं है, नहीं तो फाइटिंग भी हो जाएगी, ये डिस्टर्ब भी हो जाएंगे। और ये नहीं चाहते हैं कि पुरानी बातों को याद कर कर अपने रिश्ते को ख़राब करना है, है ना।
कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर आपको अपनी फैमिली का हिस्सा समझते हैं और बनाना चाहते हैं। अगर इन्होंने हो सकता है कुछ बातें छुपाई या थर्ड पार्टी की वजह से कहीं सुनी हुई आप दोनों में, कुछ इन्होंने आपको खरी खोटी सुनाई है, तो इस पर्सन को अपने आप में अपने आप को दोषी करार दे रहे हैं कि इनसे गलती हुई है, लेकिन ये कह रहे हैं कि आपको यादों से ये दूर नहीं जा पा रहे हैं, ठीक है, या आपकी यादों में ही डूबे हैं। बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा आपको इमेजिन करते हुए दिखाई दे रहे हैं, बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। यहाँ पे डीप कनेक्शन फील करते हुए आपसे सॉरी भी कह रहे हैं। इनको आपके बिना कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा, कुछ तो ये कहना चाहते हैं। देखिए आपके बारे में जानते हैं कि आपके मन में कोई सी, मतलब कोई है ना कि आपके मन में प्योर ट्रू लव है, आपके मन में छल कपट नहीं है। आज उनको एहसास हो रहा है क्योंकि ये प्यार जताना भी चाहते हैं, इमोशंस को एक्सप्रेस भी करना चाहते हैं। भले आपके रिलेशनशिप में कुछ प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, चाहे वो धर्म हो या कास्ट हो, एज हो, एज गैप भी हो सकता है, रिलीजन इशू भी हो सकता है, ठीक है। देखिए कुछ तो प्रॉब्लम्स हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन ये आपके साथ ट्रैवल करना चाहते हैं। कुछ वर्ष ट्रैवलिंग की एनर्जी है तो आपके पार्टनर फ्रीडम होकर प्लेफुलनेस की एनर्जी में आपकी तरफ यू टर्न लेते हुए नजर आ रहे हैं और ये आपके साथ कहीं दूर जाना चाहते हैं जहां कोई ना हो, आप हो और वो हो, और बहुत सारी बातें हो, बहुत सारा आपके साथ प्यार और आपके प्यार की और <clears throat> प्यारी की बरसात करना चाहते हैं, प्यार की बौछार करना चाहते हैं। बात करना तो चाह ही रहे हैं, रिश्ते को निभाना भी चाहते हैं, ठीक है। हम्म देखिए इनको पता है, पता है कि आप कितना प्यार करते हो, वो भी आपको जांचते हैं, परखते हैं, बट इनको पता है आप इनसे बहुत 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 ज़्यादा प्यार करते हो, इनके रिस्पेक्ट करते हो। इनको पता है कि आप चाह कर भी इन्हें नहीं भुला पाओगे, ये भी इन्हें पता है, लेकिन कहीं ना कहीं ये आपकी वैल्यू करते हुए नजर आ रहे हैं। इनके दिल दिमाग में कि जितनी छुपी हुई फीलिंग्स है, जितने ये दबा रहे थे, वो आपको एक्सप्रेस करें और आपके क्लोज आए। कुछ ना कुछ रूबरू वाली एनर्जी है, यानी हार्ट टू हार्ट की एनर्जी है, कन्वर्सेशन और प्यार, चाहत और अट्रैक्शन की एनर्जी है। आपको कुछ देना भी चाहते हैं व्यूअर्स, ठीक है। हो सकता है किसी के पार्टनर ने आपसे फ्लर्ट किया हो, या फिर हो सकता है वीडियो कॉल किया हो, हो सकता है उन्होंने या आपसे प्यार मांगा हो, या उन्होंने किस मांगा हो, हो सकता है कुछ व्यूअर्स ने आपने इग्नोर किया है, आप उनकर खुलकर जवाब नहीं दिए हो, तो उस बात का इनके अंदर थोड़ा सा है, थोड़ा सा कुछ ना कुछ तो है, लेकिन कुछ कुछ होता है। आपको हक करना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं और ढेर सारी प्यार। वाह, बहुत ज़्यादा आपको याद कर स्पाइक कर रहे हैं, अपने खालीपन को, अपनी मिसिंग एनर्जी को आपसे मिलकर खुद को पूरा करना चाहते हैं। यहाँ कोई इन्वॉल्व ना हो, सिर्फ आप और वो हो, ऐसी एनर्जी है, रोमांस वाली एनर्जी है।
उनको पता है ये तो किसी और का होने नहीं देंगे आपको। और ये जो एनर्जी यहाँ पे जो खालीपन है, इनको पता है कि आप सिर्फ उनके हो और किसी का आप हो जाओ ये तो वो होने नहीं देंगे, ठीक है। ईगो अपनी जगह है, ठीक है, झगड़े फाइटिंग अपनी जगह है, लेकिन तुम मेरे हो या मेरी हो। देखिए कभी कभी अग्रेसिव हो सकते हैं आपके पार्टनर, ठीक है, कभी कभी इनका मूड ऑफ हो सकता है क्योंकि द डेविल की एनर्जी भी है, तो कभी कभी इनका मूड ऑफ भी हो सकता है। ये हो सकता है कैप्रिकॉर्न, टॉरस, वर्गो यानी मकर, वृषभ और कन्या, लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई यानी तुला, कुंभ और मिथुन, ठीक है। यहाँ पे है एरिस भी है यानी मेष, पाइसेस यानी मीन, कैंसर यानी कर्क, सैजिटेरियस यानी धनु, लियो यानी सिंह, स्कॉर्पियो यानी वृश्चिक। तो यहाँ पे साइन सारे आ चुके हैं, ठीक है। और एक यहाँ पे एनर्जी है द सन की, तो द सन ये बता रहा है कि बहुत तेजी से, बहुत पॉजिटिविटी के साथ आपके पर्सन अपने प्यार को अट्रैक्ट करें और आपकी तरफ तेजी से बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन यहाँ पे डियर ये भी है कि सारे साइन है क्योंकि द सन की एनर्जी है, व्हील ऑफ फॉर्चून की एनर्जी है, तो बहुत व्यूअर्स आपको गुड न्यूज़ मिलने वाला है। आपके पार्टनर यू टर्न ले रहे हैं, बहुत सारा प्यार और आपके साथ एक मुलाकात जरूरी है सनम, है ना, ये वाली एनर्जी है। काफ़ी समय से कुछ व्यूअर्स आपने नहीं मुलाकात की, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे थ्री थ्री की एनर्जी आई है, तो कुछ सेलिब्रेशन है, कुछ के लाइफ में थ्री ऑफ पेंटिकल्स, यहाँ पे थर्ड पार्टी इशू है, ठीक है, थोड़ा कंफ्यूजन है। टू ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी यहाँ पे कैप्रिकॉर्न, टॉरस, वर्गो की एनर्जी है, मकर, वृषभ और कन्या राशि की एनर्जी है, ठीक है। तो थोड़ा कंफ्यूजन है, किसी बात को लेकर इनका मन विचलित हो जाता है, घबराने लगते हैं, लेकिन आपके बगैर ये बिल्कुल खालीपन इन्हें महसूस हो रहा है व्यूअर्स, ठीक है। तो प्यार की बौछार करने वाले हैं आपके पर्सन, ठीक है। ये कहीं ना कहीं आपको हिंट दे रहे हैं डियर, ये सो नहीं पाते हैं। इस रिश्ते की गहराई और इस रिश्ते की पहचान इनको हो रही है और कुछ ईयर्स हो रही है और कुछ ईयर्स आपके पार्टनर को होने वाली है, ठीक है। इन्हें आपका प्यार तो चाहिए, आपका साथ चाहिए। देखिए कहना चाहते हैं, ये खुलकर एक्सप्रेस करे या ना करे, इनके दिल के अंदर आपकी तस्वीर तो है। बहुत स्ट्रांग बॉन्ड है। यहाँ पे जो एनर्जी है ये एक दूसरे के काउंटर पार्ट की एनर्जी है व्यूअर्स, ठीक है। बहुत मिसिंग एनर्जी है, चाहत है, प्यार है। और सच पूछिए तो यहाँ पे एनर्जी ये भी आ रही है, ये पर्सन आपको हक करना चाहते हैं। कुछ व्यूअर्स हो सकते हैं कि आपकी जो स्माइल है बहुत उन्हें अच्छी लगती है, ठीक है। कुछ व्यूअर्स आपकी स्माइल उन्हें बहुत अच्छी लगती है और थोड़ा सा आप में होता ना चुलबुला सा एहसास, मतलब एकदम से इनको मना देते हो आप, प्यार से एकदम से मना देते हो, वो वाली एनर्जी आप में है। चाहे कितना भी गुस्सा और फाइट करें, आप एकदम से इनको मना लेते हो।
मतलब इन्हें एहसास ही नहीं हुआ, आपके पास आने से एहसास ही नहीं होता कि हाँ आप दोनों में इतनी दिन की दुनिया थी, आपने इतना प्यार दे देना है है ना? उन्हें ऐसा लगता है। वो सॉरी कह रहे हैं आपसे। आपने इनको स्पेस दिया है व्यूवर्स, ठीक है? कुछ व्यूवर्स आपने इनको बहुत स्पेस दिया, बहुत फ्रीडम दिया है और इनके लाइफ में इस फ्रीडम के बाद इनको प्रेशर पड़ा है, ठीक है? और इस प्रेशर ने इनको एहसास दिया, ये बर्डन और प्रेशर ने इन्हें एहसास दिलाया कि तुम हो कौन और तुम मेरे लिए इतना खास क्यों हो, क्योंकि तुम ही मेरा सच्चा प्यार हो। वो वाली एहसास इन्हें हो रही है। इस वीडियो को मतलब बना रही हूँ, लेकिन पॉजिटिव वाइब्स जो आ रही है, उनके ट्रू इंटेंशन, जो इनके डीप फीलिंग, जो इनकी अंतरात्मा है, वो जितना आपसे प्यार जता रही, जितना इमोशंस है, कहा नहीं जा सकता। अभी ये किसी और के बारे में सोच ही नहीं रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ दिन और रात, सुबह और शाम, हर वक्त ये आपको याद कर रहे हैं। बस ये प्लान करें कि मिलना है, ऐसे करना, मतलब रोमांस वाली एनर्जी बहुत स्ट्रांग है, रोमांस वाली, हारमोनी वाली, कंप्लीशन वाली, द लवर्स की एनर्जी और ट्रैवलिंग की एनर्जी। तो बहुत फिर से आपकी तरफ कॉल मैसेज आया हो, बहुत फिर से आपकी तरफ कॉल मैसेज आने वाला है, लेकिन ये सो नहीं पा रहे हैं। इनको दिली इच्छा है कि वो आपको देखे। तो कुछ वीडियो कॉल की एनर्जी यहाँ दिखाई दे रही है। हो सकता है कि वीडियो कॉल पर भी आपसे वो साथ और प्यार मांगे और आपको देखना भी चाहते हैं। बहुत काफ़ी इन्होंने अपनी फीलिंग्स को दबाया है, छुपाया है, लेकिन अब इनसे कंट्रोल नहीं होता, पेशेंस नहीं रखा जा रहा। दिल की बात एक्सप्रेस करना चाहते हैं, शेयर करना चाहते हैं। हाँ, इनके मन में रह रह कर थोड़ा आपको ईगो दिखा सकते हैं, शो कर सकते हैं। ये शो कर सकते हैं कि इनके इनके मन में ईगो है, गुस्सा, बट ऐसा नहीं है, ये सिर्फ दिखावा होगा। यहाँ अगर आपसे बात करें, अगर ईगो से ये डील करें तो बाबू यहाँ पे दिखावा होगा, ये शो शो कर रहे हैं, लेकिन आपको मिस कर रहे हैं। वो आपको जताना चाहते हैं कि आप उन्हें पैम्पर करो, प्यार करो, उन्हें पूरी तरह अपने लाइफ में एक्सेप्ट करो। लेकिन कहीं ना कहीं कुछ व्यूअर्स आपकी खामोशी ने तो इनको तोड़ा है, एकदम नींबू की तरह निचोड़ा है। अब अटैचमेंट और आपकी यादें इनको कहीं ना कहीं आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट कर रही हैं और आपकी एनर्जी उन्हें बहुत अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही है, जो कि ये पर्सन बहुत ज़्यादा इमोशनल भी हो रहे हैं, पैशनेट भी फील कर रहे हैं। किसी बात से अगर इन्होंने आपको चोट पहुंचाई है, ठीक है, उन यादों में है आपके पार्टनर, और इस वक्त कहीं ना कहीं उन बातों को कभी याद करके अग्रेसिव भी हो जाते हैं कि इन्होंने ऐसा क्यों किया।
तो बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं आपके पर्सन, खुद को दोषी मान रहे हैं, एक्सप्रेस करना चाहते हैं, यू टर्न लेना चाहते हैं। तो ये है candle wax रीडिंग आपके पार्टनर की एनर्जी, जो कहना चाहते हैं वो कह दे रहे हैं, ठीक है। तो चलिए कार्ड से भी देख लेती हूँ। कितनी खूबसूरत लग रही है ये, आप देख सकते हो ना, कितनी खूबसूरत है, वाह नाइस। चलिए कार्ड देख लेती हूँ, जस्ट प्लीज गाइड करें। एक गाना है ना, जिंदगी जिंदगी मेरे घर आना आना जिंदगी। देखिए छोटा घर हो या बड़ा घर हो, प्यार रहे तो एक झोपड़ी जो होती है ना, कुटिया, वो भी बहुत अच्छा फील कराती है। जब सच्चे दो दिल मिलते हैं तो देखिए ना महल देखता है, देखिए महल क्या, प्यार प्यार होता है, एक छोटी सी कुटिया में भी प्यार होता है। तो ये गाना जो है फारूक जी का और इनका है, फारूक शेख जी का और दीप्ति नवल जी का, जिंदगी जिंदगी मेरे घर आना आना जिंदगी। काफ़ी सपने सजो रहे हैं आपके पार्टनर, मिलने की बेताबी, घर बसाने की बेताबी, एक नई शुरुआत करने की बेताबी। तो इसमें भी मैंने देखा है फारूक शेख जी ने और दीप्ति जी ने, दीप्ति नवल जी, हाँ, तो वो दोनों अपना घर आसिया बनाते हैं, ठीक है। प्रॉब्लम्स उस फिल्म में भी आती हैं। I think मैं, मुझे याद है कि ये मूवी मैंने देखा है और मैं ये सब पुराने गाने की शौकीन हूँ, तो ये सब तो अचानक से आ ही जाता है। तो इसमें भी देखिए घर बनाने की कोशिश है, लोग बाद में घर तोड़ने की कोशिश करते हैं, बट प्यार तो प्यार होता है ना, रिश्ते तो जुड़ ही जाते हैं। मेरे घर आना आना जिंदगी। रीयूनियन, देखिए कार्ड निकल गया ना वीवर जी, ये आपके लिए फाइट कर सकते हैं, लेकिन आपको फाइटिंग से बचना है। वो बोल रहे हैं आप उनसे फाइट मत करना, ठीक है। पैशनेट फील कर रहे हैं, हाँ मैं थोड़ा ईगो जता सकते हैं वो, ठीक है, ईगो जता सकते हैं, लेकिन कार्ड आप देख लीजिए, reunion, eleven eleven, four of wands, ये देखिए two of cups, eleven eleven, transfer transformation, एक न्यू बिगिनिंग, एक्शन आ रहे हैं आपके पार्टनर, न्यू बिगिनिंग होने वाला है, ठीक है। आप बहुत खूबसूरत दिख रहे हो, काफ़ी आप अबंडेंट हो गए, अबंडेंस आप मतलब है ना कि आप अबंडेंस क्रिएट कर रहे हो, आप अपनी पर्सनालिटी अपने लुक पर ज़्यादा फोकस कर रहे हो, लेकिन इस वजह से ऐसा नहीं कि उनसे आप फाइट कर लो, ठीक है। रीयूनियन द लवर्स की एनर्जी आप देख सकते हो, द लवर्स की एनर्जी, थोड़ा गुस्सा, थोड़ा ईगो, थोड़ा प्यार है, क्योंकि इनका समय सपोर्ट नहीं करा, इनके लाइफ में कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा। पैशनेट फील कर रहे हैं आपके लिए और लॉयल है आपके लिए। लॉयलिटी, पैशनेट एनर्जी बहुत स्ट्रांग है व्यूवर्स। तो आपने कार्ड की एनर्जी भी देखी, ठीक है। तो आप रीयूनियन बहुत स्ट्रांग, बहुत स्ट्रांग रीयूनियन है। तो यहाँ पे मुझे जो एनर्जी आई है फोर नंबर इंपॉर्टेंट दिखाई दे रहा है। फोर नंबर आप सबके लिए इंपॉर्टेंट है व्यूअर्स, ठीक है। यहाँ भी फोर नंबर है, फोर देखिए यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स है, यहाँ पे देखिए फोर ऑफ पेंटिकल्स है, ठीक है। फोर नंबर इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए, ठीक है। और रेयर के लिए हो सकता है बाबू, रेयर के लिए सिक्स हो सकता है। फोर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सिक्स नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो देखिए रीयूनियन के चांसेस बहुत स्ट्रांग है। तीन कार्ड रीयूनियन के आ गए, एक्शन के आ गए, न्यू बिगिनिंग के आ गए, न्यू मतलब इस रिश्ते में एक ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है और रिश्ते में एक न्यू शुरुआत होने वाली है। लेकिन आपको फाइटिंग से बचना, आपके पार्टनर कहना चाहते हैं आप उनसे फाइट ना करें। लेकिन रीयूनियन बहुत स्ट्रांग है, हो सकता है अगले चार दिन, मिनट, घंटे, सेकंड और दिन याद रखिएगा। कॉल मैसेज भी आ सकता है, मुलाकात भी होगी। और यहाँ पे बहुत स्ट्रांग तीन कार्ड्स हैं रीयूनियन के। तो आप लोग की पक्की बात है कि यहाँ पे रीयूनियन होगी, क्योंकि द चैरियट है, एक डेथ की एनर्जी है। तो आपके रिश्ते में एक न्यू बिगिनिंग होने जा रही है, ठीक है। यह है आपके पार्टनर की एनर्जी। वीडियो अच्छी लगे डियर तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much and God bless you.